सौलम में पूर मुक्य मंत्री भाजपा के नेता शांता कुमार की अध्यक्ष्टा में प्रसवारता का आयोजन किया गया। उन्होंने इस मौके पर कहा कि कॉंग्रेस कारेकाल में निवेशक उद्योगपती दरदर की ठोकरे खा रहे थे। उनकी उपचारिकताएं ही पूरी नहीं होती है लेकिन अब जैराम सरकार में निवेशकों के पक्ष में नीती बनाई गई है जिसमें निवेशकों को कही जाने के जरूरत नहीं है बलकि उनकी सबी उपचारिकताएं सरकार शे माँ के भीतर पूरी कर उन्हें पर दान पूरी मुख्यमंत्री बासपा के निता शांता कुमार की अधिक्षता में प्रेस बारता का योजन किया गया उन्होंने इस मौके पर कहा कि कॉंग्रिस कारेकाल में निवेशक उद्योगपती दर दर की ठोकरें खा रहे थे उनकी आपचारकताएं ही पूरी नहीं होती लेकिन जब जैराम सरकार में निवेशकों के पक्स में नीती बनाई गई है जिसमें निवेशकों को कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है बलकि उनकी सभी और चारकताएं सरकार 6 मा के बितर पूरी कर उन्हें परदान करेगी जिससे उन्हें उमीदे हैं कि जल्ड ही हिमाचल में उन्होंने कहा कि चंबा को स्वीजर लेंड बनाना उनका सपना था बैबी पूरा होता आप उन्हें दिखाई दे रहा है उन्होंने कहा कि पहले ही माचल की राजनिती में सहयो की परंपरा थी पक्षभी वक्स परदेश को पिकास की चिंता करते थे लेकिन अब केबल आर्टिस्ट की भूंका निवा रहा हूँ पूरा मुख्यमंदरी शांता कुमार ने कहा कि बेसक देश में कॉंग्रेस को अठराद परदेशों में हरा कर बाच्वायन एतिहासिक जीत हसल की है लेकिन इस बीज़े से लोगतंतर कमजोर हुआ है बिपक्ष बिवक्ष की भू उन्हें मिल सकता था लेकिन ये मौका वे कॉंग्रिस चोगी ब्रस्टाचार पर पूछे सवाल पर उन्होंने का कि देश में ब्रस्टाचार को खतम करने का प्रयास किया जा रहा है लेकिन इसकी जड़ें बहुत नीची तक फैल चुकी है जिन जनता के सहयोक के बिना नहीं उकारा जा सकता उन्होंने अबैद निर्मानों को लेकर जिन अदिगारियों के काराकाल के दोरान अबैद निर्मान ही माचल में हुए हैं उनके किला पर देश तरकार को सक्त कारवाई अमल में लाई जानी चाहिए इस चनाओ में हम तो जीते एक बहुत बड़ी आतिहासर जीत अमारी हुए लेकर लोकतन तो थोड़ा कमजोग हो था एक मात्र आल इंडिया पार्टी कांग्रेस अठारा प्रदेशों में साफ हो और मुझे लगता ही थी हासरे बहुत बड़ा मौका गिया था कांग्रेस हो परिवार से बाहर निकलती है तो कॉंग्रेस का भैश्य पार्देश लेकर दुर्बाग से इस परीक्षा में भी वो सफल होती दिखाई दे रही तो आल इंडिया पार्टी के अबल कॉंग्रेस है और भारत जैसे देश में को नई आल इंडिया पार्टी बनेगी कहना बहु किसी युगा को अद्यश में आए और डॉक्टर करन सिंग जैसे रना मुकर जी जैसे बड़े अच्छे दिगज देश्वक्त अरबवी लोग कांग्रेस में हैं वो मार्दर्शन करें क्योंकि लोक तंत्र के लिए अच्छा विपक्ष चाहिए भरष्टाचार को गटाने की हटाने की पूरी कोशिश दिली से लेकर शिबला तक हो लिए लेकर रष्टाचार नीचे तक इस अब तक वैला है कि उसको दून करने के लिए जन्ता को आगे आना चाहिए तेकि आज कहीं पर हिमार्चल करदेश के गुलिस के अधिकारी को जिसके बारे में बहुत लोगों वर्षों से शिकाइटी आज अखर कोई भती आगे आया जिसने सूतर दी और उसको पकड़वाया